स्टूडेंट्स, मैं विकास कुमार आप सभी का Study way आर्ट्स क्लासेस में स्वागत करता हूं। तो चलिए हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए और अपने दोस्तों को कह दीजिए कि सर आ गए हैं, लाइव आ गए हैं। जल्दी से आप लोग आ जाइए और जल्दी जल्दी सब इसको मतलब शेयर कर दीजिए ताकि कि सब लोग बच्चा आकर उसको पढ़ ले। तो मैं आपको पहले बता चुका था कि तीन दिन क्या पढ़ेंगे हम लोग हिस्ट्री, और तीन दिन क्या पढ़ेंगे तो पोल साइंस पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो आज हम लोग का क्या है तो पोल साइंस, राजनीतिक शास्त्र, इसके बारे में हम आपको पहले सिलेबस बता चुके थे। अब हम लोग पहला चैप्टर पढ़ेंगे। तो जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए, तब से आपसे थोड़ा सा परिचय हो जाए आप लोगों से, कौन कौन जुड़े हैं, थोड़ा सा आप सबसे परिचय हो जाए जल्दी से। Ahmad good evening sir, Rita good evening, अच्छा ये सोनी गुड इवनिंग, चलिए Rita, Dheeraj good evening sir ji, good evening, very good evening, Kamlesh Kumar hi sir, good evening Guru ji, Kamlesh Kumar hi, hello everyone, सभी लोगों को हाय हेलो हो गया, परिचय सबका हो गया। जल्दी से आ जाइए, सब लोग जुड़ जाइए क्विक फास्ट, एकदम लेट नहीं करना है, सबको शेयर कर देना है ताकि कि क्वेश्चंस आज हम देखेंगे। राजनीतिक शास्त्र में क्या देखेंगे, राष्ट्र निर्माण तथा उसकी समस्याएं। राष्ट्र का निर्माण हुआ तो समस्याएं क्या-क्या आई उसके बारे में देखेंगे, उसके बारे में जानेंगे। Ashu good evening sir, very good Ashu. Monu Ali pol science नहीं, पोल साइंस मोनू क्यों नहीं जी? सर मैं लिंक अपने ग्रुप में सेंड कर दिया हूँ, very good Ehsan Ahmad, very good. एकदम लिंक सबको सेंड कर देना है, सब पढ़ेगा सब पढ़ेगा। एक मेरा तथ्य सुन लीजिए, सब पढ़े सब बढ़े, ठीक है ना। एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई मतलब कुछ नहीं है, बस खाली पढ़ लेना है, दिमाग भर लेना है, ठीक है ना। सर अभी हिस्ट्री फर्स्ट चैप्टर कहाँ कंप्लीट हुआ है बाबू? हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर सिंधु घाटी सभ्यता कंप्लीट हो चुका है, आप जाकर देख लीजिए, आप जाकर देख लीजिए। कल हम लोग जो पढ़ रहे थे वो हमारा मिडिएवल हिस्ट्री था, ठीक है ना, यानी एंशिएंट हिस्ट्री का सिंधु घाटी सभ्यता कंप्लीट हो चुका था, मिडिएवल हिस्ट्री का था आइन ए अकबरी, उसको देख रहे थे, ठीक है ना। एक सेकेंड थोड़ा सा वेट कर लीजिए जल्दी से। ज्योतिष, एजाज, कमलेश, ठीक है, Priya good evening sir, good evening Priya, जल्दी से आ जाइए आप लोग क्विक फास्ट, जल्दी से जल्दी से आ जाइए, ठीक है सृष्टि। जिसको कुछ पूछना है पूछ लीजिए ताकि आपको बता दिया जाए क्या क्या प्रॉब्लम है, कैसे कैसे प्रॉब्लम आपको हो रही है, उसको सॉल्व कर लिया जाए, ठीक है ना। Hello sir, hello Kajal, Srishti sir इस दिन अकबरी अकबरी ही बोल रहे हैं ना। आइए देखते हैं तुरंत हम लोग क्या क्या है, तुरंत देख लेते हैं।
देखिए मैं मैं पहले ही बोला, मैं थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कस कर देता हूँ ताकि आपका इजी हो जाए, ठीक है ना, घबराने की एकदम बात नहीं है। ज्योतिष प्रणाम गुरु जी, प्रणाम ज्योतिष। <laughs> चलिए अच्छी बात है, थोड़ा सा समझ सकते हैं। देखिए कल हम लोग पढ़ रहे थे आइन ए अकबरी, वो क्या था तो मिडिएवल हिस्ट्री यानी कि मध्यकालीन हिस्ट्री था, वो फर्स्ट लेसन था। और एंशिएंट हिस्ट्री हम लोग पढ़ चुके थे, उसको देख लिए थे। बैक यहाँ पर करें, कहाँ कहाँ हो रहा है ये, देखिए ना, देखिए वहाँ तो आए आना चाहिए वहाँ पे ना, जल्दी से आ जाइए सर। I am Sakra Tabassum, अच्छा शाकरा हो, अच्छा शाकरा, चलो वेरी गुड शाकरा, जल्दी से आप लोग आ जाइए। देखिए ना यहाँ पे करते हैं, कहाँ यहाँ पे हो रहा है, जल्दी से। सर आइन अकबरी की कहाँ कंप्लीट हुआ है, ऑब्जेक्टिव नहीं सब्जेक्टिव। ठीक है सृष्टि बाबू, मैंने पहले ही बोला कि आइन ए अकबरी का अभी आधा चैप्टर कंप्लीट हुआ है, आधा अभी बाकी है। बट कहने का मतलब ये है कि जब पूरा हो जाएगा तो उसको किया जाएगा ना। तो तीन दिन हिस्ट्री, तीन दिन पॉलिटिकल साइंस, ताकि हमारा सिलेबस सब चले। मेहताब आलम सर सॉरी मैं लेट हूँ, लेट नहीं हो महताब, ठीक हो आप, ठीक है ना, टाइम से ही हम लोग हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तुरंत आ जाएगा, घबराने की बात नहीं है, ठीक है ना, तुरंत आ जाएंगे हम लोग। आज लेक्चर वन पढ़ेंगे ताकि आपको ईजी लगे। मेहताब आलम सर सॉरी मैं लेट हूँ, लेट नहीं हो, आराम से चलेंगे, आराम से आ जाएगा। आइए तुरंत देखते हैं पोल साइंस का हम लोग है, जल्दी से जिसको जो प्रॉब्लम है हमसे आप लोग पूछ लीजिए ताकि आपको ईजी लगे। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं हम लोग, परिचय हो गया, सब कुछ समझ लिए, अब हम लोग देखते हैं क्या क्या है। आइए देखते हैं। तो ये हमारा राजनीतिक शास्त्र है और फर्स्ट चैप्टर का नाम क्या है तो राष्ट्र निर्माण तथा उसकी समस्याएं, nation building and its problem, nation building and its problem, ये हमारा फर्स्ट है, उसको देखेंगे, उसको समझेंगे और उसको हम लोग जानेंगे। आइए देखना शुरू करते हैं, ठीक है ना। आइए चलिए, चैप्टर का नाम मेरा है क्या है, आइए देखते हैं थोड़ा सा हम लोग। फर्स्ट लेसन का नाम क्या है देखते हैं, आइए क्या नाम है तो राष्ट्र निर्माण तथा उसकी समस्याएं, राष्ट्र का निर्माण तथा उसकी समस्याएं, यानी क्या है, nation building and its problem, and its problem. I mean to say that ये कहता क्या है कि जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय राष्ट्र को बनाने में क्या क्या प्रॉब्लम आई थी, क्या क्या समस्याएं आई थी, इसके बारे में पढ़ना है, इसके बारे में हम लोग को जानना है, ठीक है ना। तो जल्दी से जुड़ जाइए, अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को, अपने यारों को, सबको शेयर कर दीजिए ताकि तहलका मचा दिया जाए, धूम मचा दिया जाए, ठीक है ना। आइए देखते हैं उसके बाद क्या होता है।
चलिए पहले हम लोग ये जानेंगे इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है। पहले हम लोग ये जानेंगे कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, राष्ट्र निर्माण तथा उसकी समस्याएं, इसमें हम लोग को क्या-क्या पढ़ना है, कौन-कौन सी बातें को जानना है ताकि हम लोग को समझ में आ जाए और बहुत ही आसान लगे, इजी लगे, शानदार लगे, जानदार लगे, ठीक है ना। आइए देखते हैं क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या पढ़ेंगे हम लोग, परिचय, इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे कि राष्ट्र का निर्माण का परिचय क्या है। दूसरा पढ़ेंगे राष्ट्र निर्माण का अर्थ तथा नेहरू का दृष्टिकोण, नेहरू का दृष्टिकोण यानी दिया यहाँ पे meaning of Nehru building and Nehru's approach, Nehru's approach वो देखेंगे। उसके बाद देखेंगे बंटवारे, बंटवारे की विरासत तथा शरणार्थियों का पुनर्वास। शरणार्थी मतलब ये होता है कि जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं और वहाँ से किसी दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, तो शरणार्थी कहते हैं। इसके बारे में पढ़ेंगे इस चैप्टर में। उसके बाद देखेंगे रियासतों का विलय एवं एकीकरण, रियासतों का विलय एवं एकीकरण वो देखेंगे हम लोग। कश्मीर की समस्या, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कश्मीर की समस्या ये, ये जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हैदरा, हैदराबाद का एवं मणिपुर का विलय कैसे विलय हुआ, हैदराबाद एवं मणिपुर कैसे विलय हुआ ये देखेंगे। उसके बाद देखेंगे राज्यों का पुनर्गठन, राज्य का पुनर्गठन कैसे होता है, राज्य का पुनर्गठन कैसे होता है। कोई बताया तो राज्य का पुनर्गठन किस वर्ष में हुआ था, बताइए तो सभी लोग। राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में हुआ था, बताइए तो सभी लोग, तो जल्दी से क्विक फास्ट जल्दी से बताइए राज्यों का पुनर्गठन कैसे हुआ था। सर टाइम टेबल बता दीजिए please sir, time table sir. दस पंद्रह मिनट में शहंशाह सर का क्लास है, छोड़कर भागना होगा। अच्छा <laughs> Deepa Thakur good evening sir, good evening, change कर लीजिए सर प्लीज। इम्तियाज, अच्छा नाइन्टी फोर, नाइन्टी फिफ्टी थ्री, शाकरा बाबू नाइन्टी सर क्लियर नहीं है। अच्छा ठीक है माता, अब मैं आपको डिस्कस कर दे, कर देता हूँ कि कितने कब से कब हम लोग पढ़ेंगे, घबराओ नहीं। कोई बताओ राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ? उन्नीस सौ छप्पन। कब हुआ? उन्नीस सौ छप्पन। राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छप्पन में। इसको हम लोग देखेंगे, घबराएंगे नहीं, समझेंगे इसको। उसके बाद क्या था? Ritesh Chandra good evening sir, good evening. भाषा की राजनीति क्या था? भाषा की राजनीति हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। चैप्टर में क्या क्या पढ़ेंगे आइए एक बार फिर देख लेते हैं क्या क्या पढ़ेंगे हम लोग, ताकि इजी लगे आपका। एक सेकेंड थोड़ा देखते हैं क्या हुआ है। आइए देखते हैं क्या क्या पढ़ेंगे। देखिए एक बार देखते हैं कि इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। अच्छा प्रॉब्लम हो रही है कि सर टाइम, हाँ महताब आलम वेरी गुड नाइनटीन फिफ्टी सिक्स।
Fazal yes sir, Rita Kumari ठीक है, रहने दीजिए, एमडी इम्तियाज। चलिए आइए देखते हैं इसको, ठीक है ना। क्या क्या है, परिचय है राष्ट्र निर्माण का अर्थ, नेहरू जी का दृष्टिकोण, बंटवारे की विरासत, उसके बाद रियासतों का विलय एवं एकीकरण, कश्मीर की समस्या, हैदराबाद का मणि, हैदराबाद और मणिपुर में क्या था, विलय हो गया था, राज्यों का पुनर्गठन हुआ हो गया था, भाषा की राजनीति, ये सब हम लोग पहला चैप्टर में पढ़ेंगे, क्या क्या समस्याएं आई थी। रही बात आप लोग का बेस्ट टाइम का, देखो मैं बता देता हूँ, ठीक है, मैं बार बार बोलता हूँ, एक बार सब समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे <clears throat> now I am discussing about the best time, मैं आपके बारे में डिस्कस करता हूँ बेस्ट टाइम के बारे में, तो थोड़ा समझ लीजिए, जान लीजिए कि आपका बेस्ट टाइम कब है, कैसे नहीं, ठीक है ना। अच्छा, <clears throat> अंकित राजपूत कश्मीर प्रॉब्लम्स भी एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली अनिकेत। चलिए थोड़ा देखते हैं हम लोग, आइए मैं थोड़ा सा आप, आप लोगों से बता देना चाहता हूँ कि आप लोग का हिस्ट्री कब है और पॉलिटिकल साइंस कब है, कितने दिन पढ़ेंगे पॉलिटिकल साइंस, कितने दिन पढ़ेंगे हिस्ट्री। आइए देखते हैं। तो ये हमारा जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री जो है शुरू का पढ़ेंगे हम लोग थ्री डेज, यानी क्या क्या पढ़ेंगे हम लोग, Monday, Tuesday and Wednesday, Monday, Tuesday and Wednesday. Pol science, I mean to say that political science, ये कब पढ़ेंगे हम लोग, थर्सडे, फ्राइडे एंड क्या पढ़ेंगे तो सैटरडे, और संडे को तो खेलिए कूदिए, है ना। एक बार सब लोग समझ लीजिए, ठीक है ना। मेहताब सर आई थिंक पढ़ा चैप्टर सेट योद्धा को दूर किया क्या सर, ज्वाइन होने के फ़ी कितना होता है, फी ऑफ फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं लगेगा अभी आप लोग का, ठीक है ना। आराम से पढ़िए, पूरा एकदम शानदार पढ़िए, ठीक है ना। आइए देखते हैं उसके बाद, तो ये सब आपका हिस्ट्री है और पोल साइंस है, ये सब आपका है। आइए देखते हैं, इसको समझते हैं, फिर क्या क्या बातें होती हैं, कैसे होती हैं। आइए अब उसके बाद देखते हैं क्या पहला चैप्टर क्या है। आइए देखते हैं क्या है परिचय। देखिए परिचय क्या है, देखिए परिचय ये हमारा क्या है, इंट्रोडक्शन क्या हमारा है, स्वतंत्रता का आशय विदेशी आधिपत्य से प्राप्त मुक्ति पाना नहीं, मुक्ति पाना नहीं, यह भी जरूरी है कि राष्ट्रीय एकीकरण का लक्ष्य सिद्ध हो। राष्ट्रीय एकीकरण का लक्ष्य क्या हो तो सिद्ध हो। यानी कहने का मतलब है कि जब स्वतंत्रता प्राप्त हो गया तो केवल विदेशी नहीं है, कुछ और भी मिलना चाहिए। स्वतंत्र होते ही राष्ट्र राज की स्थापना हो, उसके बाद लेकिन यह भी जरूरी है कि इन सभी को सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक दृष्टि से अस्थायी एकीकरण किया जाए, अस्थायी एकीकरण किया जाए ताकि तीसरी दुनिया का सर्वाधिक विकासशील देश माना जाता है कौन, तो भारत। और यहाँ राष्ट्र निर्माण की दशा जो है उल्लेखनीय सफलता मिल चुकी है। तो इसको एक बार आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि बहुत आसान लगे, बहुत इजी लगे। जल्दी से आइए, जल्दी से आइए। इलेवेंथ का कब से चलेगा सर? इलेवेंथ का भी थोड़ी है, जल्दी से आइए, क्विक फास्ट, जल्दी से।
सर सिलेबस कब तक कंप्लीट हो जाएगा? ओहो, अभी तो चलने दीजिए ना, अभी फर्स्ट चैप्टर है, अभी तो आपका ये आपका लास्ट मार्च चल रहा है, तो सब कुछ धीरे धीरे होगा ना बाबू, घबराने से एकदम नहीं है। <clears throat> मुझे लिखना है सर बट क्लियर नहीं है। क्या महताब आलम, क्या नहीं क्लियर है? देखिए आपका स्पष्ट सामने दिखा गया है, परिचय है, तो आप थोड़ा समझ लीजिए क्या है कि स्वतंत्रता प्राप्ति होने के बाद केवल सिर्फ स्वतंत्र प्राप्ति होने का मतलब नहीं है, राष्ट्र का निर्माण भी होना है। और राष्ट्र में क्या होना चाहिए? सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक नीतियाँ होनी चाहिए ताकि एक बड़ा सा राष्ट्र बने, एक बड़ा सा देश बने, ठीक है ना। इसका परिचय ये हुआ। अब उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, देखते हैं क्या है। चलिए यहाँ देखते हैं कि राष्ट्र का निर्माण देखते हैं, राष्ट्र निर्माण का अर्थ क्या होता है तथा नेहरू का दृष्टिकोण, नेहरू जी का दृष्टिकोण। जल्दी से सब लोग जुड़ जाइए, जल्दी से। क्लियर है सर, वेरी गुड राजपूत। आइए देखते हैं। <clears throat> उसके बाद राष्ट्र निर्माण ऐसा पदबंध है जो राष्ट्रीय एकीकरण का पर्याय समझा जाता है। राष्ट्र निर्माण एक ऐसा पदबंध है जो राष्ट्रीय एकीकरण का पर्याय समझा जाता है। 1948, कब जी? 1948, 1948 में इजरायल की स्थापना से पूर्व एक सुसंगठित राष्ट्र बन चुके थे। ये भारत के बारे में बात हो रही है, ठीक है ना। अब फिलिस्तीन में रहते हुए किंतु उनकी विशाल संख्या यूरोप एवं अमेरिका के देशों में वास करती थी। बहुत सारे वास करते थे अमेरिका यूरोप में। अपना राज्य बनते ही लाखों यहूदियों ने इजराइल में आकर अपना अस्थायी आवास कर लिया। अपना राज्य बनते ही, यानी जब राज्य बनना शुरू हो गया तो यहूदी जो थे वो आना अस्थायी रूप से प्रवास करना शुरू कर दिए। अब उसके बाद <clears throat> राष्ट्रीय एकीकरण का भाव, भावात्मक होता है क्योंकि सभी लोग एक दूसरे से मजबूत एवं अदृश्य धागों से जुड़ जाते हैं। सब लोग क्या हो जाते हैं तो मिल जाते हैं, जुड़ जाते हैं। अब उसके बाद उनकी अटूट अटूट हो जाती है तथा उस राष्ट्र का हर सदस्य गर्वपूर्वक यही कहता है कि वह वह देश उसकी मातृभूमि है जिसकी खातिर वह अपने प्राण को भी क्या करता है तो त्याग देता है। क्या करता है जी? त्याग देता है। सच्चाई बात है, किसी भी सैनिक, किसी भी देश, किसी भी लोगों को अपने देश का जो संप्रभुत्व है, जो उसके एकीकरण है, जो इसका लगाव है, जो इसकी समृद्धि है, बहुत लगाव होती है ताकि देश हमारा क्या बने, उन्नत बने, समृद्ध बने। और अपने देश के बारे में कोई भी गलत नहीं सुनता है, अपने प्राण भी के लोग क्या कहते हैं तो त्याग देते हैं। जैसे कि अभी देखिए, अभी आपका क्या बोलते हैं, रसिया और यूक्रेन में युद्ध हो रहा है, तो सब लोग क्या करते हैं, एक दूसरे से क्या करते हैं, अपना तो आ, प्राण को दे देते हैं, आहुति दे देते हैं। आइए उसके बाद देखते हैं फिर क्या होता है।
देखिए उसके बाद यहाँ पे है कुछ बातें हैं जो थोड़ा सा जान लेंगे, ऑब्जेक्टिव के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। राष्ट्र निर्माण का आदर्श यह कामना करता है कि राज्य का संविधान सर्वमान हो। देखिए अगर संविधान नहीं रहे किसी भी देश में तो देश को चलाना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है ना। देश का राजनीतिकरण एकीकरण हो जाए ताकि किसी क्षेत्र में देशद्रोही या विच्छेदवाद शक्तियाँ न पनपे, यानी कि अच्छे से हो जाए, देशद्रोही न बने, कोई मतलब कि आपको तोड़े नहीं, कोई अंदर आपको आ, के अंदर मतलब कि प्रॉब्लम ना पहुंचाए, सभी को सामाजिक आर्थिक न्याय का वरदान सुनिश्चित हो। शिक्षा प्रणाली एवं कानून व्यवस्था, कौन जी? शिक्षा प्रणाली एवं कानून व्यवस्था राष्ट्र की आवश्यकताओं एवं आकांक्षाओं पर आधारित हो ताकि राज्य की विदेश नीति को अपनाया जा सके। समझे थोड़ा ध्यान से। ये कहता क्या है, कोई भी देश यह चाहता है कि हमारा देश स्वतंत्र हो, समृद्ध हो, अच्छे से हो, और ऐसा होता है। एक मिनट थोड़ा रुकिए, देखते हैं क्या होता है। एक मिनट थोड़ा रुकिए आप लोग। सर मेरा फर्स्ट क्लास है, राजा सरकार। चलिए सिंह, देखते हैं क्या है भाई। एक सेकेंड थोड़ा सा रुक जाइए। फर्स्ट क्लास है Political science का सर, कोई बात नहीं सुशील, सिंपल सा पढ़ेंगे। फर्स्ट क्लास ही आज, आज आपका फर्स्ट क्लास ही है। चलिए थोड़ा सा बताइए तो इजराइल की स्थापना कब हुई थी, जल्दी बताइए तो सभी लोग, अभी पढ़े हम लोग। इजराइल की स्थापना कब हुई थी, जल्दी बताइए, जल्दी से बताइए इजराइल की स्थापना कब हुई थी, जल्दी बताइए सभी लोग, क्विक फास्ट जल्दी बताइए। सर ज्योग्राफी क्लास कब होगा? जल्दी होगा, ज्योग्राफी क्लास जल्द होता है आपका, शुरू है ज्योग्राफी क्लास, ठीक है ना। थोड़ा सा देख लेते हैं भाई, प्रॉब्लम थोड़ा सा आ जा रहा है ना, थोड़ा इसको देख लेते हैं हम लोग जल्दी से जो। हाँ देखिए तो Aniket Rajput 1948, very good Aniket, very good. आइए देखते हैं भाई हर्षित कांत। अच्छा हर्षित कांत देखिए आराम से पढ़ते हैं, मेरी बातों को सुनते हैं हर्षित कांत, वेरी गुड हर्षित कांत, एकदम लगे रहना है, जोश के साथ लगे रहना है ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। आइए देखते हैं फिर क्या है। हम्म तो हम लोग यहाँ तक देख चुके थे। हाँ तो मैंने ये बोला था कि किसी भी देश का, समझेंगे ध्यान से, किसी भी देश को संविधान होना बहुत ज़रूरी है। अगर संविधान नहीं रहेगा तो वो देश चल नहीं पाता है। संविधान रहेगा तब वो देश चलेगा और अच्छे से लोग रहेंगे, ठीक है ना। उसके बाद क्या है, राष्ट्रीय हित को सुरक्षित एवं समृद्ध होकर अमेरिकी लेखक कार्ल डायस, कार्ल डायस कहता है कि जिस प्रकार ईंट, पत्थर, लकड़ी, लोहे, सीमेंट आदि से कोई भवन बनाया जाता है, समझेंगे ध्यान से, क्वेश्चन आता है ये। अमेरिकी लेखक, कौन लेखक जी? कार्ल डायस कहता है कि जिस प्रकार ईंट, पत्थर, लकड़ी, लोहे, सीमेंट आदि से कोई भवन बनाया जाता है, उसी प्रकार उसी प्रकार राष्ट्र निर्माण होता है। सच्चाई बात है, राष्ट्र का निर्माण भी होता है उसी प्रकार, जिसके पीछे उसके महान निर्माताओं की इच्छा शक्ति एवं दृढ़ संकल्प होता है, ठीक है ना। अब निर्माताओं की योजना भिन्न प्रकार की होती हो सकती है, इसलिए विश्व में राष्ट्र राज्यों के विविध प्रतिमान देखे जा सकते हैं। समझेंगे ध्यान से। अंग्रेजी लेखककार कौन जी? अमेरिकी लेखक कार्ल डायस कहता है कि जिस प्रकार भवन बनाने के लिए ईंट, पत्थर और बहुत कुछ की आवश्यकता होती है, ठीक है ना, उसी प्रकार क्या होती है कि सभी लोग क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं, उनके जो नेता होते हैं राष्ट्र का निर्माण करते हैं और क्या करते हैं, एक महान समृद्ध शक्तिशाली देश को बनाने की इच्छा प्रकट करते हैं। तो ये सभी हमारे क्या हुए तो परिचय। जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Political science का टाइम एंड डेट बताइए सर। Political science का टाइम एंड डेट होता है आपका तीन दिन आप पढ़ेंगे हिस्ट्री, तीन दिन पढ़ेंगे Political science, और टाइमिंग आपका है सुबह छः से सॉरी शाम को छः से सात, अभी जो चल रहे हैं हम लोग छः से सात। अब उसके बाद आइए देखते हैं फिर क्या होता है। हाँ देखिए यहाँ पे देखिए ये फिगर है जो आपको बहुत ही शानदार लगेगा, बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा, फिगर है, उसको देख लेते हैं, ठीक है ना, हो गया, ठीक है। आइए देखते हैं फिगर में क्या कहता है, आइए देखते हैं फिगर क्या कहता है, आइए देखते हैं, देखते हैं फिगर में कहता क्या है, आइए देखते हैं। नेहरू जी को, नेहरू जी को, नेहरू को आधुनिक भारत का निर्माता माना जाता है। नेहरू जी को आधुनिक भारत का क्या जी निर्माता माना जाता है। नेहरू जी को आधुनिक भारत का निर्माता माना जाता है। कंफर्म है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। उसके बाद चलिए यहाँ देखते हैं, फिर हम लोग देखते हैं क्या, आइए देखते हैं, एक सेकेंड, एक सेकेंड देखते हैं थोड़ा सा हम लोग। Press power. Kashyap Annu good evening sir, good evening, please turn. एक मिनट थोड़ा सा देखिए, टेक्निकल कुछ प्रॉब्लम इसमें आ गया है, एक बार इसको देखते हैं। चलिए बताइए तो थोड़ा सा क्वेश्चन एक ठो, आधुनिक भारत का निर्माता किसे मानते हैं? चलिए बताइए सभी लोग तो, आधुनिक भारत का निर्माता किसे माना जाता है? चलिए बताइए आप लोग सभी लोग, आधुनिक भारत का निर्माता किसे माना जाता है? जल्दी बताइए आप लोग सभी लोग। ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, इसको देखेंगे बाद में, पहले उसको कुछ पढ़ते हैं उसके बाद देखते हैं। नेहरू जी को वेरी गुड, नेहरू जी को वेरी गुड। आइए थोड़ा देखते हैं क्या क्या बातें यहाँ पर है। चलिए आइए देखते हैं, यहाँ से देखते हैं हम लोग, पहले ये वाला पढ़ेंगे बाद में कुछ, आइए थोड़ा देख ही लेते हैं थोड़ा सा इसमें क्या है, आइए देखते हैं।
ये क्या है? कुछ महत्वपूर्ण वक्तव्य, कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। आइए थोड़ा देख लेते हैं, एग्जाम के भी से इंपॉर्टेंट है। देशभक्त, पृथकता, सामूहिकता दोनों का समागम है। इस या इस अर्थ में पृथकवादी की समग्र विनम्रता के साथ अपनी जन्मभूमि प्रति अपनी सारी व्यक्त करता है। यह इस अर्थ के सामूहिकतावादी है। मेरी सेवा किसी के प्रति प्रतियोगी विरोध मुखी नहीं होती है। कौन बोलता है? तो महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ना बहुत ही सिंपल विचार के थे। क्या थे? तो बहुत ही सिंपल विचार के थे। और महात्मा गांधी क्या कहते थे ना जी, सदा जीवन और उच्च विचार, अच्छे से जीजिए और दूसरे को भी सफलता दीजिए। इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं किंतु एक दूसरे से अलग थलग नहीं है। देखिए क्या बात है यहाँ पे, इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं लेकिन इसमें से अलग थलग नहीं है, ठीक है ना। अब उसके बाद वे एक दूसरे में प्रविष्ट होते हैं। एकता का, एकता का अर्थ एक रूप है बल्कि विविधता मधुर है। कहने मतलब कौन बताया है? कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर पी बी सीतारमणियन। यानी बोलते हैं कि इंद्रधनुष में सात रंग है लेकिन वे अलग अलग नहीं हैं, एक साथ ही क्या हैं तो जुड़े हुए हैं, स्पष्ट रूप से हैं, ठीक है ना। अब उसके बाद देखते हैं क्या होता है। फिर देखिए यहाँ पर क्या है, हम भांति भांति के पंछी नहीं है, बैग हमारा है हिंदुस्तान, जो हमें प्रणाम करे वो भी प्यारा है। कवि प्रदीप, ये मतलब कुछ तथ्य हैं जो किताब में था, उसके अकॉर्डिंग हम लोग ने जाना था, पहचाना था, समझते थे। किताब में से कुछ कुछ बातें दे देती हैं जो उसको स्पष्ट करना जरूरी होता है, ठीक है ना। अब उसके बाद देखिए क्या है, आइए देखते हैं यहाँ पे। राष्ट्रीय एकीकरण एक लक्ष्य है जिसकी सीधी से राष्ट्र निर्माण का कार्य किया जाता है। राष्ट्रीय एकीकरण एक लक्ष्य है जिसका सीधा से राष्ट्र निर्माण किया जाता है। यह कार्य बलपूर्वक या अधिना, अधिक, अधिनायकवादी तरीकों से भी किया जा सकता है। ऐसा रूस के कम्युनिस्ट नेताओं ने किया। कहाँ के जी? रूस के कम्युनिस्ट नेताओं ने ऐसा किया है। अब क्या, जिसे रूसीकरण का उपनाम दिया गया है, रूसीकरण का उपनाम दिया गया है। लेकिन यह अस्थायी नहीं होता कि सत्ताधारी दल के पतन के साथ सारा कराधारा चौपट हो जाता है, सारा कराधारा खत्म हो जाता है। अब लेनिन व स्टालिन ने, लेनिन व स्टालिन ने सोवियत संघ बनाया। Question very very important. Lenin एवं स्टालिन ने क्या बनाया? सोवियत संघ बनाया। अच्छा, आरडीएस बैग नहीं बाग होगा, वेरी गुड। टाइप करने में शायद बाबू हो गया होगा, ठीक है ना? हाँ ठीक बोले हैं, ठीक है, very good. RDS Rajput very good. चलिए उसके बाद देखते हैं क्या होता है। अब लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में उनका विखंडन हो गया। दूसरा तरीका यह रहा कि यह कार्य धीरे धीरे था, लोकतांत्रिक ढंग से किया जाए, समय अधिक लगेगा लेकिन व्यवस्था क्या रहेगी, चिरस्थायी होगी। यानी इसमें कहा गया था कि सोवियत संघ किसने बनाया था, तो लेनिन और स्टालिन ने क्या बनाया था, तो सोवियत संघ बनाया था। अब उसके बाद राष्ट्र के भीतर राष्ट्रीयताओं का, उपराष्ट्रीयताओं का बने रहने दिया जाए, ये सब राष्ट्र में ही बना रहता था। उनकी सभ्यता एवं संस्कृति बनी रहे, लेकिन राष्ट्रीय एकीकरण का लक्ष्य भी क्या हो, तो सिद्ध हो। अब युगोस्लाविया एवं चेकोस्लोवाकिया विखंडित हो जाए, लेकिन स्विट्जरलैंड क्या रहे, तो बरकरार रहे। कहने का मतलब क्या, ये सभी मतलब ये सब बातें थी, ये सब सभी कुछ मतलब स्पष्टीकरण था कि क्या क्या होता है। राष्ट्रीय एकीकरण का लक्ष्य ये होता है कि राष्ट्र का निर्माण किया जाए ताकि यह राष्ट्र अच्छे से रहे, एक तरीके से रहे और अपने स्थिति में बने रहे। और ये सबसे पहले किसने किया था, तो रसिया ने, रूस ने किया था। और सोवियत संघ का निर्माण किसने किया था, लेनिन और स्टालिन ने, ठीक है ना। अब उसके बाद देखते हैं क्या होता है। आइए देखिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको देखते हैं। ये हमारा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको थोड़ा सा भी वी आई कर लेंगे आप सभी। सन उन्नीस सौ सैंतालीस के चौदह एवं पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि को, सन उन्नीस सौ सैंतालीस के चौदह एवं पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि को भारत क्या हुआ, स्वतंत्र हुआ। भारत क्या हुआ, स्वतंत्र हुआ। अब उसके बाद इस अवसर पर स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा का एक विशेष सत्र को संबोधित किया था, संबोधित किया था। जल्दी जुड़ जाइए सभी लोग, टाइम बता दिए सर दोनों का। कश्यप अन्नू, मैंने फिर से बोला बाबू कि history three days and pol science three days, ठीक है ना। तीन दिन चलेंगे हिस्ट्री, तीन दिन क्या पढ़ेंगे तो Political science. और सबसे बड़ी बात यह है कि हिस्ट्री का एंशिएंट हिस्ट्री इसको बोलते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता, वो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम लोग मिडिएवल में क्या पढ़ रहे हैं, यानी मध्यकालीन में क्या पढ़ रहे हैं, आइन ए अकबरी, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखते हैं क्या होता है, ठीक है ना। आइए, तो मैंने बोला कि सन उन्नीस सौ सैंतालीस को चौदह एवं पंद्रह अगस्त की मध्यरात्रि को हमारा भारत क्या हुआ, स्वतंत्र हुआ। तो उस समय क्या भारत के प्रथम राष्ट्रपति प्रधानमंत्री कौन, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया, संविधान सभा को संबोधित किया था। और क्या कहते क्या हैं, उनका यह प्रसिद्ध भाषण क्या था, भाग्यवधु से चीर प्रतिष्ठित भेंट, भाग्यवधु से चीर प्रतिष्ठित भेंट के नाम से जाना गया। जब वो संबोधित कर रहे थे, जब वो संबोधित कर रहे थे तो उन्होंने नाम दिया क्या, भाग्य वधु से चीर प्रतीक्षित भेंट, उन्होंने नाम दिया इस संबोधित भाषण को, सभा को। इस समय राष्ट्र का निर्माण चुनौतियां एवं उनके समक्ष थी, यानी बहुत कुछ प्रॉब्लम था कि राष्ट्र का निर्माण कैसे किया जाए। अब उसके बाद भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने संवैधानिक व लोकतांत्रिक तरीकों को पसंद किया। सब ये जब भाषण दे रहे थे तो उन्होंने बोलना शुरू किया और पसंद किया। राष्ट्रीय आंदोलन दिनों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने धर्मनिरपेक्षवाद तथा उदार लोकतंत्र के नमूने को सराहा। नेहरू ने उसमें लोकतांत्रिक समाजवाद, डेमोक्रेटिक सोशलिज्म का अंश जोड़ दिया। अब मेरे पहले बात सुने ध्यान से। हमारा देश जब भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मतलब आज़ाद हुआ था, तो 14 या 15 ये मध्य रात्रि को समझ सकते हैं हम लोग, <clears throat> आज़ाद हुआ। तो हुआ क्या, संविधान सभा को जब संबोधित कर रहे थे कौन, पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो कह रहे थे क्या कि मैं क्या करूंगा, धर्मनिरपेक्षता, लोकतांत्रिक जितना भी राष्ट्र का निर्माण हो मैं उसको करूंगा, ठीक है ना। <clears throat> मिशन इंडियन आर्मी, आपसे ही सीखा, आपसे ही जाना, आप ही को अपना गुरु मान माना, सीखा है सब कुछ आपसे हमने, कलम का मतलब आपसे ही जाना है। वेरी गुड, चलिए कोई बात, थैंक यू बाबू, पढ़ते रहना है, जानते रहना है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए क्या होता है। अब उसके बाद चलिए, तो बहुत सारे कुछ बातें थी यहाँ पे, संवैधानिक थी, धर्म धर्मनिरपेक्षता था, लोकतांत्रिक था। देखते हैं क्या क्या इसमें उन्होंने बातें किया था जब मतलब कि संबोधित कर रहे थे ना संविधान सभा को, तब क्या क्या बोले था, ये देखते हैं यहाँ पे हम लोग। चलिए यहाँ देखते हैं क्या क्या बातें बोल रहे हैं। देखिए, संवैधानिक व्यवस्था, कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम, इसमें क्या क्या बातें होती हैं। हर राष्ट्र राज्य का अपना एक संविधान होता है, सही बात है, होना चाहिए। यह मूल्य विधि राष्ट्र की आवश्यकताओं एवं उनकी उभरती हुई आकांक्षाओं के अनुकूल होनी चाहिए। यद्यपि हमारे संविधान निर्माताओं ने 1935 के भारत सरकार अधिनियम, क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा लिख लेंगे यहाँ पे हम लोग, भारत सरकार, भारत सरकार अधिनियम, क्वेश्चन एग्जाम में आता है, भारत सरकार अधिनियम कब लागू हुआ था? तो 1935। कब हुआ था? 1935। अब भारत सरकार अधिनियम से काफ़ी कुछ सामग्री ली जिससे नेहरू ने गुलामी का घोषणा पत्र कहा, गुलामी का घोषणा पत्र कहा। नेहरू ने लोकतांत्रिक समाजवाद का, नेहरू जी ने लोकतांत्रिक समाजवाद का प्रबल समर्थन किया। श्रीमान नारायण जैसे लोगों का यह आग्रह मान लिया कि भारत एक संविधान शुद्धता गांधीवादी सूत्रों पर क्या है, तो आधारित हो। यानी कहने का मतलब सभी लोगों ने इसे मान लिया, ठीक है ना।
ओहो, मैंने पहले ही बोला ना हिस्ट्री बाबू बाबू थ्री डेज और पोल साइंस चलेगा थ्री डेज, ठीक है ना। आइए उसके बाद देखते हैं फिर क्या होता है। अब देखिए राज्य निर्माण, देखिए राज्य का निर्माण कैसे कैसे होता है, क्या क्या होता है, आइए देखते हैं, इसमें देखते हैं। देश में संघात्मक राज्य निर्माण, देखिए स्टेट बिल्डिंग कैसे निर्माण होता है, आइए देखते हैं। देश में संघात्मक व्यवस्था होगा, एकात्मक होगा या दोनों का विचित्र मिश्रण हो, ताकि राजनीतिक स्वामित्व बना रहे, यह एक गंभीर मामला था। यानी कैसे दोनों एक साथ रहेगा ताकि दोनों चीज़ काम अच्छे चलें और आराम से चलें, अच्छी तरह चले, ठीक है ना। उसके बाद देखिए क्या है, एक गंभीर मामला था। नेहरू कनाडा रूसी संघीय व्यवस्था के समर्थक थे, समझे ध्यान से। नेहरू जी कनाडा एवं रूसी संघीय व्यवस्था के समर्थक थे, इसलिए केंद्र को शक्तिशाली बनाया गया, शक्तिशाली बनाया गया। अब उसके बाद क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन, क्वेश्चन आता है एग्जामिनेशंस में कि भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में तेलुगु भाषा लोगों को आंध्र प्रदेश मिला। तो क्वेश्चन आता है सबसे पहले कि भाषा के आधार पर सबसे पहला राज्य कौन सा बना, तो क्या बोलेंगे हम लोग, क्या बोलेंगे जी, आंध्र प्रदेश। उन्नीस सौ छप्पन में इसी आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ था। अभी आपसे क्वेश्चन शुरू में किया गया था कि राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ छप्पन। कब हुआ था? उन्नीस सौ छप्पन। उन्नीस सौ तिरसठ में नेहरू सरकार ने नागालैंड राज्य की रचना की। यहाँ पे तीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से थोड़ा सा समझ लेंगे, जान लेंगे। संविधान राज्य का निर्माण कैसे कैसे हुआ। उन्नीस सौ तिरपन में क्या हुआ, तेलुगु भाषा लोगों को क्या मिला, तो आंध्र प्रदेश मिला सबसे पहले। उन्नीस सौ छप्पन में भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ। उन्नीस सौ तिरसठ में क्या मिला, तो सरकार ने नागालैंड राज्य की क्या की, तो स्थापना की थी, ठीक है ना। अब उसके बाद देखिए क्या होता है, सामाजिक आर्थिक न्याय, इसको देखते हैं। सामाजिक आर्थिक न्याय, शिखा राज सच में आ चलिए चलिए उसके बाद देखिए क्या होता है, फिर समझते हैं क्या होता है। आइए, सामाजिक आर्थिक न्याय क्या था, सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस। आइए देखते हैं क्या होता है। देश में रहने का पिछड़े एवं दुर्बल विकास होना जरूरी था, यानी जो मतलब पिछड़े लोग, लोग थे उनका विकास होना जरूरी था। इसलिए संविधान में अनुसूचित जातियां, अनुसूचित जनजातियां तथा सामाजिक एवं शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े एवं अन्य वर्गों के लिए कल्याण की खातिर क्या हो रखा गया जी, आरक्षण व्यवस्था रखी गई। देखिए क्या रखा गया, तो आरक्षण व्यवस्था रखी गई।
नेहरू ने कल्याणकारी राज्य के प्रतिमान को सराहा, जिसका, जिसका क्या था? गरीब, बेकारी, अज्ञानता, बीमारी। गरीब, बेकारी, अज्ञानता, बीमारी, भूखमरी, आश्रय भाव जैसे रोगों का निराकरण करना है। नेहरू जी ने ये बातें कहा था कि हम एक ऐसा राष्ट्र बनाएंगे जो इन सबको कुछ मतलब की सुविधा मिले, इन लोग का उपचार रहे और कोई प्रॉब्लम, किसी को दिक्कत समस्या ना हो। नेहरू का यही आग्रह बना रहा कि सामाजिक एवं आर्थिक न्याय के बिना देश में राष्ट्र निर्माण का ध्येय होना सिद्ध नहीं हो सकता है। समाज रहेगा और आर्थ-, आर्थिक रहेगा तभी देश का राज्य में राष्ट्र निर्माण हो सकता है, अदरवाइज नहीं हो सकता है, ठीक है ना। आइए उसके बाद देखते हैं। आइए उसके बाद जो प्रॉब्लम समस्या होती है बाबू आराम से बोल दीजिए आप लोग। एक्चुअली क्या है देखिए, थोड़ा सा ये आपका पोल साइंस है, लैंग्वेज इसमें जानना ज़रूरी है। एक्चुअली क्या है कि कहानी हिस्ट्री में कहानी होती है, पोल साइंस में क्या पढ़ना है तो संविधान के बारे में पढ़ना है। नहीं, संविधान मतलब ये होता है आपका कि जो बातें होती हैं, जो तथ्य होता है उसको जानना होता है। जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो उसके बारे में जब कैसे कैसे निर्माण हुआ राष्ट्र का, तो सबसे पहले कौन सा राष्ट्र बना तो आंध्र प्रदेश, ठीक है ना। उसके बाद कौन सा बना था तो आपको बताया गया था। उसके बाद राज्य का पुनर्गठन कब हुआ था तो उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। अब उसके बाद देखते हैं क्या था। आइए, शिक्षा एवं कानूनी व्यवस्था, ये क्या कर रहे थे तो ये नेहरू जी अपना जब हमारा देश आज़ाद हो गया था तो उस समय अपने संविधान सभा को संबोधित कर रहे थे। कौन? नेहरू जी। ये सब अपना विचार वहाँ पे रख रहे थे, ठीक है ना। आइए देखते हैं शिक्षा के बारे में। शिक्षा के बाद देखते हैं क्या होता है। अच्छा, विधानसभा महिलाओं का आरक्षण कितना है? अजय शाह, क्या कहने मतलब बाबू था, उस समय महिलाओं का संख्या बहुत ही कम था, लेकिन आज का अलग है। हम बात कर रहे हैं कि हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बाद, उसके बाद बात कर रहे हैं, न कि हम आज के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना। जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उस समय के बारे में बात कर रहे थे, उसके बाद क्या हुआ वो हम बात कर रहे हैं, आज के बारे में बात नहीं कर रहे, उसमें समस्या थी बहुत ज़्यादा। आइए, शिक्षा एवं कानूनी व्यवस्था, एजुकेशन एंड लीगल सिस्टम, यह भी जरूरी है कि लोग क्या हो, शिक्षित हो। कौन कहता है तो पंडित जवाहरलाल नेहरू कहते हैं क्या भाषण में, यह भी जरूरी है कि देश लोग क्या हो तो शिक्षित हो। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, संविधान के अनुच्छेद उन्नीस सौ तिरालीस में, संविधान के अनुच्छेद सॉरी तीन सौ तिरालीस में, तीन सौ तिरालीस में कहा गया कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ, फिर आ, फिर आते हैं, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में कहा गया कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ के बाद देवनागरी में हिंदी, देवनागरी में लिखी हिंदी भाषा को राज्य भाषा बना दिया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, ये हमेशा एग्जाम में पूछता है। और प्लस आपका ये क्या है तो कंपटीशन लेवल का क्वेश्चन है कि हिंदी भाषा को देवनागरी में राज्य भाषा कब बनाया गया, तो बोलेंगे छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ के बाद। अब लेकिन गैर हिंदी भाषा भाषी लोगों के विरोध को देखते हुए नेहरू ने यह भी विचार प्रस्तुत किया कि अनिच्छुक लोगों पर, लोगों पर कोई भाषा थोपी नहीं जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर हिंदी जब किसी को पसंद नहीं है तो उस पर कोई दूसरी भाषा नहीं थोपी जाएगी, जो उनकी भाषा है वही लोग बोलेंगे, ठीक है ना। अब उसके बाद I think thirty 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 three percent आज की बात, आज की बात आज तक, आज की बात आज तक, ठीक है बाबू, लगभग थर्टी थ्री परसेंट क्या है, थर्टी थर्टी थ्री तो है ही ना पूरे इंडिया में तो आरक्षण। आइए देखते हैं महिलाओं की। अब अनिच्छुक लोग कोई भाषा नहीं थोपी जानी चाहिए। अब देखिए क्या, इसलिए उन्नीस सौ तिरसठ में राज्य भाषा कानून ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट बना दिया गया। कब? उन्नीस सौ तिरसठ में राज्य भाषा कानून बना दिया गया कि जब किसको लैंग्वेज पसंद नहीं है ना तो वो अपना लैंग्वेज बोल सकता है। अब उसके बाद समय सीमा के बाद राजकाज में अंग्रेजी भाषा का भी प्रयोग चलना शुरू हो गया, ठीक है ना। यद्यपि संविधान के अनुच्छेद चौवालीसवें में कहा गया कि राज्य सारे देश में समान नागरिक संहिता लागू करेगा, यानी सारे देश में समान नागरिक संहिता लागू करेगा, कब? जी अनुच्छेद चौवालीसवां के अंतर्गत कहा गया। लेकिन नेहरू ने अन्य धर्म वालों को प्रतिक्रिया को देखते हुए इसे लागू नहीं किया। ये मालूम है चलो सबको नागरिक को समाज को अच्छे से एक प्रकार का सबको दे दिया जाए, भाषा दे दिया, लेकिन जो विरोध कर रहे थे उनके प्रति उन्होंने कुछ नहीं किया, ठीक है ना। अब उसके बाद विदेश नीति बहुत इंपॉर्टेंट है। विदेश नीति फॉरेन पॉलिसी क्या यहाँ पे है, राज्य की ऐसी विदेश नीति बननी चाहिए जो राष्ट्रहित के अनुकूल हो। नेहरू ने देश की विशाल मुस्लिम जनसंख्या को देखते हुए मुस्लिम देशों से अच्छे संबंध स्थापित किए। कौन? पंडित जवाहरलाल नेहरू। कौन? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब उसके बाद देखिए क्या होता है, आइए अब देखिए यहाँ पे very good, very very important है ताकि आपको समझ में आ जाए, इजी लगे। यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे लैंग्वेज है, थोड़ा सा लैंग्वेज समझेंगे, लैंग्वेज नहीं समझेंगे तो आसान नहीं लगेगा। ये सब बहुत ही आसान है, बट थोड़ा समझेंगे तब, थोड़ा सा ध्यान देंगे तब, ठीक है ना। चलिए सर अगेन रिपीट, चलिए इसको फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ। आइए देखते हैं। स्वतंत्रता के बाद भारत के समक्ष राष्ट्र निर्माण से संबंधित तीन मुख्य चुनौतियां निम्नलिखित थीं। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो उसके बाद क्या हुआ, तीन समस्या जो थी ना बहुत इंपॉर्टेंट थी। क्या क्या था किसी देश को बनाने के लिए, क्या क्या था, आइए देखते हैं क्या क्या था। तो पहला था विविधताओं से परिपूर्ण देश में किस प्रकार की एकता स्थापित किया जाए। यानी कहने का मतलब था कि यहाँ पे जो लोग हैं ना वो अलग अलग रूप में हैं, कैसे उन लोगों के साथ मिलकर एक राष्ट्र का निर्माण किया जाए। पहला समस्या ये था। दूसरा था संविधान से मेल खाती लोकतांत्रिक प्रणाली की स्थापना किस प्रकार किया जाए। सो जो संविधान से मेल खाती हो उसकी स्थापना हम लोग कैसे करें। सर एक बार फिर रिपीट किया जाए।
कर दीजिए। ठीक है, चल रहे हैं, सबका चल रहे हैं, फिर से सुन लो। राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ, यानी जब हमारा राष्ट्र का निर्माण हो रहा था तो उसकी चुनौतियाँ क्या-क्या थी। तो राष्ट्र का निर्माण होने में तीन सामने चुनौतियाँ आई थी। तीन में कौन-कौन सी थी? विविधताओं से परिपूर्ण देश में किस प्रकार एकता स्थापित, विविधताओं मतलब अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग धर्म के लोग थे, कैसे हम लोग एक साथ उसके साथ जुड़ जाएं, ठीक है। अब दूसरी क्या था? संविधान से मेल खाती लोकतांत्रिक प्रणाली की समस्या किस प्रकार की जाए, संविधान से मेल खा रही है लेकिन उसकी कैसे स्थापित किया जाए। उसके बाद तीसरा, ऐसा विकास जिससे किसी एक वर्ग का नहीं बल्कि पूरे समुच्चय समाज का विकास हो, यह कैसे किया जाए। एक ऐसा हम लोग विकास करें जिससे किसी एक वर्ग का नहीं, किसी एक जाति का ना हो, पूरे लोगों का हो, ये कैसे किया जाए। तो तीन समस्या उन लोगों के सामने आई, किसके साथ? जब राष्ट्र का निर्माण हुआ तब इसके साथ। अब उसके बाद उसके बाद देख लेते हैं, बस इतना ही देखते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। संक्षेप में नेहरू ने विविधता में एकता, वेरी गुड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संक्षेप में नेहरू जी ने विविधता में एकता तथ्य, तथ्य को अपने ध्यान में रखा तथा देशवासियों से आग्रह किया कि वे जातिवाद, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद जैसे तुच्छ बातों को छोड़कर आधुनिक भारत का निर्माण में अपना योगदान दे। तो ये कहा जाता है कि आधुनिक भारत का निर्माता किसे कहते हैं? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। किसे कहते हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू कहते हैं, ठीक है ना। तो ये सभी जो बातें थी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थी, थोड़ा इसको समझ लेंगे, जान लेंगे ताकि आपको आसानी आसान लगे, अच्छे से स्पष्ट में आ जाए और बहुत ही ईजी लगे, ठीक है ना। अब थोड़ा सा ये एक बार रिकॉल करते हैं, एक बार देख लेते हैं क्या क्या इसमें बातें थी, कैसे कैसे बातें थी, ताकि आपको आसान लगे। और देखिए थोड़ा सा चलिए क्वेश्चन बताइए तो बोलिए, राष्ट्रों का पुनर्गठन कब हुआ था? राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ था? जल्दी बताइए सभी लोग, जल्दी सब लोग बताइए, राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ था? जल्दी से देखिए, नहीं आ रहा है जी, अभी बताए हैं ना कि राज्यों का पुनर्गठन कब हुआ था, जल्दी बताइए सभी लोग। जो भी विद्यार्थी बताएगा उसको पाँच क्विंटल थैंक यू. जल्दी बताइए। आरडीएक्स उन्नीस सौ पैंसठ गलत है, आरडीएक्स राज गलत है बाबू। और कोई जल्दी बताइए, थोड़ा दिमाग लगा, देखिए अभी बताए हैं, इसलिए हम बोलते हैं ना दिमाग यहीं रखिए आप लोग, तब जाके ऑब्जेक्टिव समझ में आएगा। जल्दी बताइए, और जल्दी बताओ। परमहंस जल्दी बताइए। हाँ वेरी गुड, हर्षित का, हर्षिता कांत वेरी गुड, 1956, 1956 में, वेरी गुड। अब बताइए तो ये सभी क्या था कि राज्यों का पुनर्गठन था। तो जितना मैटर था आइए उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। आइए देख लेते हैं क्या क्या हुआ।
क्या क्या हम लोग पढ़ें आइए तो हम देख लेते हैं ताकि इजी लगे। देखिए पहले क्या पढ़ें, राष्ट्र निर्माण तथा उसकी समस्या, ये हमारा चैप्टर हुआ, ठीक है ना। उसके बाद इसमें क्या क्या पढ़ना है यहाँ पर सब कुछ दिखा गया है, ये हम बता चुके हैं, आप इसको एक बार देख लीजिएगा। सबसे इम्पोर्टेंट कौन सा है, कश्मीर प्रॉब्लम। जैसे कल हम इसको पढ़ेंगे कश्मीर प्रॉब्लम, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कश्मीर प्रॉब्लम। उसके बाद ये परिचय पढ़ें कि इस चैप्टर में क्या क्या बातें हुई थी, किस अवस्था में बातें हुई थी, राष्ट्र निर्माण का अर्थ क्या होता है नेहरू जी के दृष्टिकोण के रूप में। उसके बाद टॉपिक था, देखिए यहाँ फिगर में दिखाया गया कि नेहरू जी को आधुनिक भारत का निर्माता कहा गया है। उसके बाद ये आपका कुछ कुछ मैटर्स था, कुछ कुछ बातें थी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, ठीक है ना। यहाँ देखिए हम भांति हम भांति भांति के पंछी नहीं है पर बैग बैग नहीं है बग के रूप में यहाँ पे है। हमारा हिंदुस्तान जो है प्रणाम से प्राणों से भी प्यारा है। किसने बोला था? कवि प्रदीप बोले थे, ठीक है ना। उसके बाद उसके बाद देखते हैं क्या है। हाँ, संवैधानिक व्यवस्था क्या था कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ उसके बारे में बात होती गई। संवैधानिक व्यवस्था, राज्य का निर्माण, सामाजिक एवं आर्थिक न्याय, उसके बाद शिक्षा और कानूनी व्यवस्था, उसके बाद विदेश नीति। तो ये सभी हम लोग देख लिए, समझ लिए, जान लिए ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है ना। तो ये सभी हम लोग देख लेंगे, समझ लेंगे ताकि आपको आसान लगे। तो आज हम लोग इतना ही करेंगे, ठीक है ना। और बाकी बातें कब करेंगे तो कल पढ़ेंगे। आप इसको शेयर कीजिए, ज़बरदस्त शेयर कीजिए, आराम से शेयर कीजिए और बहुत ही अच्छे तरीके से शेयर कीजिए ताकि आपको आसान लगे, ईजी लगे। So thanks for watching this video. देखने के लिए आप सबको धन्यवाद। Okay, thank you for all guys. हाँ क्या सर?